आप सबने राजा और बंदर की कहानी तो सुनी ही होगी। जब राजा के आदेश का पालन करते हुए बंदर मक्खी को मारने के चक्कर में राजा की नाक ही तलवार से काट डालता है। आज वही कहानी महाराष्ट्र में दो जोगा बोगा की जोड़ी फिर से दोहरा रहे हैं, जहां राजा का पात्र Uddhav ठाकरे तो वहीं बंदर का किरदार Sanjay Raut निभा रहे हैं। पार्टी की दिशा और दशा बदलने का जिम्मा जिस Uddhav ठाकरे पर होना चाहिए था, वो Uddhav पर न होकर Sanjay Raut के हाथ में है। नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल। मैं पद्माश्री शुभम आपको बताऊंगी कि कैसे Sanjay Raut ने शिवसेना के समूल नाश की नींव उसी दिन रख दी थी जिस दिन महाविकास अघाड़ी सरकार का गठन हुआ था, और अब संकट के दौर में भी राउत बेशर्मी की सारी सीमाएं पार किए जा रहे हैं। बताऊंगी कि कैसे शिवसेना के पतन का सबसे बड़ा कारक अगर कोई है तो वो है Sanjay Raut. दरअसल बाला साहेब ठाकरे ने जिस Sanjay Raut की उंगली पकड़कर उन्हें राजनीति का क ख ग सिखाया, आज उसी शिवसेना की धनिया बोने में Sanjay Raut सबसे आगे खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं। लेखन में राउत की निपुणता को देखते हुए बाला साहेब ठाकरे ने उन्नीस सौ बानबे में राउत को मुखपत्र सामना का कार्यकारी संपादक बना दिया। बाल ठाकरे सामना के संपादक हुआ करते थे, परंतु सारे संपादकीय लेख यही Sanjay Raut लिखा करते थे, जो ये बताता है कि कैसे राउत बाला साहेब ठाकरे की पसंद बन चुके थे। बस एक इसी आशीर्वाद के कारण उन्हें सामना में लिखते लिखते शिवसेना की नीति निर्माण करने की शक्ति मिल गई। अब वर्तमान परिदृश्य को ही देखें तो पता चलता है कि किस बुद्धिहीन व्यक्ति को ठाकरे परिवार ने अपने कंधे पर चढ़कर आग बरसाने के लिए स्वतंत्रता दी। महाराष्ट्र की वर्तमान राजनीतिक स्थिति की भी बात की जाए तो ये कोई बागी विधायकों के कारण नहीं, Sanjay Raut जैसे बड़बोले नेताओं के कर्मों का ही प्रतिफल है। इसी का सबसे बड़ा उदाहरण महाविकास अघाड़ी सरकार का गठन है, जिसको परिलक्षित करना इन्हीं Sanjay Raut की उपज थी। यूं तो Sanjay Raut हमेशा से ही भाजपा को अपनी प्रतिद्वंद्वी पार्टी मानते थे, जबकि भाजपा के साथ लंबे समय से शिवसेना की युति चली आ रही थी। बावजूद इसके राउत के विषैले बोल कभी शिवसेना के मुखपत्र सामना के द्वारा बाहर आते तो कभी-कभी उनके बयानों के माध्यम से वो अपनी वेदना निकाला करते। वैचारिक दृष्टि से इतर निजी संबंध भी राजनीति में सबसे अहम बिंदु होते हैं, पर ऐसे निजी संबंध जो मात्र राजनीति से प्रेरित हो, उससे तो यही प्रदर्शित होता है कि उक्त व्यक्ति अपने परिवार अर्थात अपनी पार्टी के प्रति लेश मात्र भी वफादार नहीं है। Sanjay Raut उसी खेत की मूली है जो शिवसेना में रहते हुए उस एनसीपी से गठबंधन कराने के प्रपंच रचते रहे जिसे बाला साहेब ठाकरे गाली देते नहीं थकते थे। वर्ष 2009 के लोकसभा चुनाव में राउत ने कुछ ऐसा ही करने का प्रयास तो किया था, पर शिवसेना और एनसीपी का गठबंधन हो नहीं पाया था। अब आते हैं उसी भाजपा पर जिसके लिए राउत के मुख से कभी पुष्पों की वर्षा नहीं हुई, जबकि दोनों दशकों पुराने गठबंधन के साथीदार रहे थे। 2014 में जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने, तब से Sanjay Raut का बीजेपी पर हमला बढ़ गया। उस समय महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में भाजपा को शिवसेना से अलग होकर चुनाव लड़ना पड़ा था। चुनाव के बाद बीजेपी को शिवसेना से अधिक सीटें आई, तब शिवसेना को दोबारा गठबंधन में लौटना पड़ा और देवेंद्र फडणवीस युति सरकार के मुख्यमंत्री बने। बेशर्मी की पराकाष्ठा ऐसी कि सामना में बीजेपी के खिलाफ आग उगलने वाले लेख अभी भी जारी थे, अभी भी लिखे जा रहे थे। अब वर्ष 2019 के समय एक बार पुनः बुद्धि खिसकने पर शिवसेना ने कम सीट प्राप्त करने के बाद भी मुख्यमंत्री बनने की इच्छा जताई और स्वयं छप्पन सीटें जीतने के बाद 106 सीट जीतने वाली भाजपा को धोखा देते हुए इन्हीं Sanjay Raut के कर्मों के फलस्वरूप महाविकास अघाड़ी का गठन हुआ। लेकिन वही है ना कि झूठ के पैर तो होते नहीं हैं, तो वो इसलिए ज्यादा देर तक चल नहीं पाते हैं। कुछ ऐसा ही हाल इस अघाड़ी गठबंधन का था जो ढाई साल के भीतर ही गिरने के पड़ाव पर आ पहुँची है। इसके बाद भी Sanjay Raut के विषैले बोल कम नहीं हुए। एकनाथ शिंदे के साथ जो विधायक हैं उनके प्रति अपनी कुंठा सार्वजनिक रूप से गालियों और अपशब्दों के माध्यम से निकालकर Sanjay Raut ने सिद्ध कर दिया कि वो शिवसेना का नाश करने के बाद ही दम लेंगे। हाल ही के बयानों में से कुछ बयान इस प्रकार हैं कि जब गुवाहाटी में 40 बागी विधायकों के शव मुंबई आएँगे तब हम सीधे पोस्टमार्टम के लिए मुर्दा घर भेजेंगे। उन्होंने बागियों को भैंसा बताते हुए कहा कि गुवाहाटी में एक मंदिर है जहाँ भैंसों की बलि दी जाती है। ये 40 भैंसे वहाँ बलि देने के लिए गए हुए हैं। यही नहीं, बाला साहेब ठाकरे के नाम पर नहीं, अपने बाप के नाम पर पार्टी बनाओ जैसी भद्दी भद्दी भाषा के इस्तेमाल से लेकर कब तक छिपोगे गुवाहाटी में, आना ही पड़ेगा चौपाटी में। शिव सैनिक सड़कों पर हैं, बस इशारे का इंतजार है कि धमकी तक राउत ने अपनी बेशर्मी और नीच सोच का नंगा नाच कर शिवसेना को अवश्य मटियामेट कर दिया। आज शिवसेना के कार्यकर्ता Uddhav ठाकरे के हर निर्णय को संदेह की नजर से इसलिए देखते हैं क्योंकि उन्हें ये विदित है कि बोल Uddhav रहे हैं पर शब्द राउत के हैं। ऐसे परिप्रेक्ष्य में अगर पार्टी में अविश्वास का भाव पैदा हो जाए तो समझ आता है कि बंदर तो बंदर, यहाँ राजा भी बेवकूफ है जो खुली आंखों से अपनी बर्बादी को देख रहा है और बंदर को और बढ़ावा भी दे रहा है कि जा जा मेरे शेर, खेला कर।